हाय फ्रेंड्स, तो आगे बढ़ते हैं एंड इस लेक्चर से अपन पढ़ने जा रहे हैं रेशोज। पहले लेक्चर में अपन ने थ्योरी डिस्कस किया था, रेशो का एडवांटेज क्या है, लिमिटेशंस क्या है, करेक्ट ना, कौन से कौन से टूल्स यूज़ करते हैं for analysis of financial statement. तो पाँच छः टूल्स है, cash flow, fund flow, ratio, trend analysis, but उसमें से अपने को जो सिलेबस में है वो खाली एक ही टेक्निक है जो है रेशो एनालिसिस, एंड वो वो भी बहुत बड़ा है, ठीक है। तो इस लेक्चर में मैं आपको पहले एक एक रेशो से इंट्रोडक्शन करवाऊंगा, उसका मीनिंग बताऊंगा, उसका इंडस्ट्री में आपको यूज़ बताऊंगा, एंड उसके बाद फिर अपन उसके न्यूमेरिकल भी सॉल्व करेंगे, ठीक है। चलो, तो रेशोज को चार पार्ट में डिवाइड किया है, financial oblique solvency ratio, activity oblique turnover ratio, profitability ratio and market test ratio, ठीक है। तो ये एक एक रेशो का हेडिंग अपन, मैं आपको हेडिंग भी बताता हूँ, इसका नाम ऐसे क्यों दिया है, और रेशो भी डिस्कस करता हूँ, ठीक है। तो पहला है financial ratio and solvency ratio. What is solvency? The ability of company to pay their dues on time. See, कभी देखे मतलब नहीं है ना, टाइम पे जो दे सकता है वो इंपॉर्टेंट है। तो देखो, तो इसमें दो पार्ट है अपन ने, एक शॉर्ट टर्म सॉल्वेंसी देखना है आपको या लॉन्ग टर्म। तो आप किस प्रकार से कंपनी से जुड़े हो, अगर आप कंपनी के क्रेडिटर हो, करेक्ट ना, तो फिर आपको देखना है शॉर्ट टर्म। लेकिन आपने बैंक लोन दिया दस साल का, you are a banker, you have given fifteen years loan, then you have to check long term solvency. तो depending upon the kind of connection you have with company, आपको रेशियो यूज करना है। तो उसमें तीन रेशियोज है, current ratio, liquid ratio, cash ratio. इसमें debt equity ratio, capital gearing ratio, fix asset ratio, proprietary ratio, interest cover ratio, dividend cover ratio. ये एक एक चीज मैं आपको पढ़ाने वाला हूँ, चिंता मत करना। सेकंड है टर्नओवर रेशो। यहाँ पे अपन सेल्स से बहुत सारी चीजें कनेक्ट करने को देखते हैं, करेक्ट ना। तो एक्टिविटी या टर्नओवर मतलब जो टर्नओवर बेस है, तो स्टॉक टर्नओवर रेशो है, debtors turnover ratio, creditors turnover ratio, fix asset turnover ratio, total asset turnover ratio, working capital turnover ratio, sales to capital employed. तो अगेन सेल्स एंड सीओजीएस, इन सभी रेशो में सेल्स एंड सीओजीएस का यूज मैक्सिमम होता है बिकॉज टर्नओवर रेशो ही नाम है। तो अपन सेल्स एंड सीओजीएस से अलग अलग वेरिएबल लिंक करके कुछ एनालिसिस करेंगे, तो ये भी अपन पढ़ने वाले, आप चिंता मत करना। देन प्रॉफिटेबिलिटी में अपन ने आज तक दो ही पढ़े थे, GP and NP, but there are extra ratio also, ये चार, return on investment, return on net worth, debt service coverage ratio, operating ratio and last market test ratio. ये शेयर होल्डर के लिए रहता है, अर्निंग पर शेयर कितना है, प्राइस अर्निंग रेशो कितना है, dividend pay out ratio and dividend yield ratio. तो ये सभी रेशो का कैटेगरीज अपन ने पहले पढ़े, अभी आइए आगे एक एक करके अपन डिस्कशन आगे बढ़ाते हैं।
चलो, तो पहला अपन पढ़ेंगे लिक्विडिटी रेशो, मतलब short term and long term दोनों। पहले शॉर्ट टर्म, पहला है करंट रेशो, इसको बोलते हैं working capital ratio. Formula is very simple, current asset upon current liability, ठीक है ना। अभी आपको यहाँ पे लिखना है करंट एसेट्स में क्या क्या आएगा, करंट लायबिलिटी में क्या क्या आएगा। चलो आप लिखो, एक मिनट आपको देता हूँ, फिर मैं उसका यूज बताता हूँ। तो क्या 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 करंट एसेट्स में, stock, debtors, bill receivable, cash and bank, prepaid expense, correct ना, इतने सारे आते हैं। प्लस शॉर्ट टर्म एडवांसेस भी आते हैं, बट ये है। एंड करंट लायबिलिटी में creditors, bills payable, bank overdraft, outstanding expense, ठीक है। ये आप सबको पता है, आपने ये इलेवेंथ स्टैंडर्ड में पढ़ा है, सो नथिंग टू वरी, ठीक है। ये नीचे भी दिया है करंट एसेट्स में क्या आता है, ये भी आता है marketable securities and loans and advances. ऊपर जो लिखा वो कॉमन थे, and these are the current liabilities. So provision for taxation, propose and unclaimed dividend, bank overdraft, ये सब उसमें आता है, ठीक है। अच्छा, अभी ये तो समझ में आ गया। अभी ये रेशो दिखाता क्या है, देखो लॉजिकल रेशो है बहुत। Current ratio is equal to C A upon C L, तो ideal ratio is two is to one, मतलब आपके जो करंट एसेट होने चाहिए वो ट्वाइस द करंट लायबिलिटी होना चाहिए, ट्वाइस द करंट लायबिलिटी होना चाहिए। तो जितना रेशो बेटर है, it's gives more safety to current liability, मतलब कंपनी श्योर कि आपने जितने लायबिलिटी उससे डबल पैसा अपने पास है, है ना। एसेट्स में से हम लायबिलिटी पे ऑफ करेंगे तो ये अगर बीस हजार है, ये दस हजार है, तो अपने पास डबल कुशन है। तो ये बेयर मिनिमम होना चाहिए, हायर द कुशन बेटर। तो ये रेशो जितना इंप्रूव होगा उतना कंपनी का पोजीशन स्ट्रांग होगा, but ideal ratio is two is to one. अभी टू इज टू वन क्यों सर, वन इज टू वन क्यों नहीं? सी, इसका लॉजिक है कि करंट एसेट जो है उसमें कुछ एसेट्स ऐसे कि जो, जैसे आपने देखा था ना फिक्स वर्किंग कैपिटल, जो परमानेंट स्टॉक, मैंने आपको जूते का शॉप का एग्जांपल दिया था, तो ऐसे भी कुछ स्टॉक रहते हैं कि जो कैश में कन्वर्ट नहीं होता है, करेक्ट ना। कुछ चीजें जैसे एडवांस टैक्स, ये भी करंट एसेट में आता है, करेक्ट ना। प्रीपेड एक्सपेंस ये भी करंट एसेट्स में आते हैं, बट ये कैश में कन्वर्ट नहीं होते हैं, इसलिए वो टू इज टू वन किया है, ताकि डबल होगा तो एटलीस्ट जो कैश में रियलाइज होगा वो अपन यूज कर सकते हैं for the payment of current liability. तो जितना रेशो बेटर इंप्रूव होगा उतना बेटर है, बट ज़्यादा भी रेशो हायर रहेगा ना तो इट शोज दैट कि कैश बैलेंस है बट वो ऑप्टिमम यूज नहीं हो रहा है, मतलब ये बैलेंस रखना पड़ता है। रेशो अच्छा है, लेट से आपका रेशो क्या अच्छा है क्योंकि मेरे पास स्टॉक भी ज़्यादा है और कैश भी ज़्यादा है, but this is okay from current ratio point of view, but on other side it also shows that you are not using your cash properly and आपका स्टॉक फास्ट रोटेट नहीं हो रहा है, उससे सेल्स फटाफट नहीं हो रहा है। तो खाली higher okay, higher ratio is okay from liquidity point of view but not from profitability point of view, ठीक है ना। तो ये रेशो का एक एंगल से यूज देखना है, सेकंड एंगल देखेंगे तो काम का नहीं फिर ये। So twenty by ten is equal to two, ठीक है, तो ऐसे आता है, सिंपल है। अभी नेक्स्ट है लिक्विड रेशो, उसके तीन नाम है, लिक्विड रेशो, क्विक रेशो और एसिड टेस्ट रेशो। क्यों? अभी देखो, जैसे मैंने कहा कि इस करंट एसेट में प्रीपेड एक्सपेंसेस है, एडवांस टैक्स रहेगा जो कभी कैश में कन्वर्ट होगा ही नहीं, खाली दिखा रहे कि हमारे करंट एसेट बीस हज़ार के है और करंट लायबिलिटी दस हज़ार के है, तो on paper company will be in good position कि अरे वाह आपने को टेंशन नहीं है, आपने को दस हज़ार देना है, बीस हज़ार अपने पास है, बट बीस में से सभी बीस कैश में रियलाइज नहीं होंगे क्योंकि इसमें प्रीपेड एक्सपेंसेस है जो कभी कन्वर्ट नहीं होंगे, करेक्ट ना। इसमें एडवांस टैक्स है, करेक्ट ना, तो वो भी प्रैक्टिकली करंट एसेट में ही आता है, बट ठीक है अभी अपने को आ, इतना वो एडवांस लेवल पे नहीं पढ़ना है, इंडस्ट्री लेवल पे, बट ठीक है। ऐसा कोई स्टॉक रहेगा जो स्लो मूविंग है, है ना, जो दिखने के लिए तो करंट एसेट है बट वो कन्वर्ट नहीं होगा, तो उन सबको आपको हटा के एग्जैक्ट आपको देखना है लिक्विडिटी, करंट लिक्विडिटी, वो एक साल में रियलाइज होगा। तो current asset is for one year, but I want to check कि अगर मेरे को एक महीने के बाद किसी को पैसा देना है, सो ये रेशो मे और may not be good choice, इसलिए अपने को हम देखते हैं अपन लिक्विड रेशो, जिसको बोलते हैं एसिड टेस्ट रेशो। तो उसमें से दो चीजें करना है, करंट एसेट में से अपने को दो चीजें माइनस करना है, prepaid expense and stock. Prepaid expense क्यों माइनस होगा? क्योंकि वो कैश में कन्वर्ट नहीं होगा। स्टॉक कौन सा माइनस होगा? जो स्लो मूविंग स्टॉक है। देखो फॉर्मूला दिया है, <clears throat> क्या फॉर्मूला है? Liquid asset upon current liability. अभी नया क्वेश्चन होगा, सर लिक्विड एसेट्स होते क्या है, आइए पढ़ते हैं। लिक्विड एसेट देखो क्या क्या है।
जो मैंने हाईलाइट किया उसको, मतलब current asset minus prepaid expense minus stock. ये स्टॉक कौन सा होता है एक्चुअली? जो स्लो मूविंग है, बट एग्जाम में अपने को पूरा माइनस करना पड़ता है क्योंकि एग्जाम में स्टॉक के दो फिगर नहीं देते, बट इंडस्ट्री में हाँ जो स्लो मूविंग स्टॉक है उसको हटाया जाता है। एक्चुअली वो लॉजिक ये है उसका कि stock is a slow moving, तो उसको हटाया जाता है, but academic point of view पूरा स्टॉक अपन हटाते हैं, ठीक है। Upon current, upon current liability, या कभी कभी लेते हैं लिक्विड लायबिलिटी। अभी आप बोलेंगे फर्क क्या है। लिक्विड लायबिलिटी का फॉर्मूला है current liability minus bank overdraft. अभी बैंक ओवरड्राफ्ट क्यों माइनस होता है, लॉजिक समझो। What do by current liabilities which are normally payable within within year, but ऐसे कुछ बैंक ओवरड्राफ्ट है जो सालों साल से पे नहीं हो रहे, तो फिर वो करंट लायबिलिटी जगह वो लॉन्ग टर्म लायबिलिटी बन जाता है, इसलिए उसको हटाया जाता है वहाँ से। तो, तो अगर आपको बैंक ओवरड्राफ्ट दिया है तो ये हटाना बेटर रहेगा, ठीक है। सो नहीं दिया तो आप करंट लायबिलिटी यूज करोगे, अगर दिया है तो लिक्विड लायबिलिटी मतलब यस। अभी कुछ लोग देखो, अभी रेशो में ना आ, काफ़ी सारे एजम्पशंस फॉलो होता है। कुछ लोग बैंक ओवरड्राफ्ट माइनस नहीं करते, कुछ लोग माइनस करते हैं, बट एक्चुअल लिक्विड लायबिलिटी का मतलब वही है। And the ratio one is to one, और ये इमीडिएट क्लेम, हाँ मतलब इमीडिएट मतलब मेरे को नेक्स्ट मंथ पैसा देना है तो आज मेरे पास कितना पैसा ये मैं जानना चाहता हूँ, तो ये वन इज टू वन होना चाहिए इमीडिएट, ठीक है। एंड जितना बेटर रहेगा उतना फायदा है। तो current asset gives you overall position for a year, कि ओवरऑल एक साल में मेरा पोजीशन क्या है, एंड ये इमीडिएट पोजीशन के लिए one is to one is better option. Higher the ratio better the coverage, ठीक है। चलो now next long term solvency ratio. अभी देखो अपन ने इसमें से ये दो कवर किए, ये है नहीं, अभी अपन इस रेशो में जा रहे हैं, ठीक है। चलो तो पहले मैं एक एक रेशो डिस्कस करूंगा, उसका मीनिंग, उसका यूज, एंड फिर अपन अगले लेक्चर से न्यूमेरिकल सॉल्व करेंगे। तो पहला है डेट इक्विटी रेशो। अभी डेट इक्विटी का पूरा यूज मैंने आपको एफएम में पढ़ा है, कैपिटल स्ट्रक्चर में, ठीक है ना। तो एफएम में आपने पढ़ा रहेगा, या तो आपने मेरे लेक्चर लिए रहेंगे या किसी और के लिए रहेंगे, बट आपने चैप्टर तो पढ़ा रहेगा, करेक्ट ना। तो अपने पढ़ा था ना cost of capital, debt equity का राइट कॉम्बिनेशन। तो ये रेशो से आपको total, this is the breakup of total capital employed. So debt upon equity, debt upon equity, correct ना। तो ये रेशो आइडियली मैंने कहा था कि टू इज टू वन होना चाहिए। मतलब क्या, अगर फॉर एग्जांपल अगर आपका टोटल कैपिटल एम्प्लॉयड, इसके दो पार्ट होते हैं, तो बॉरोड कैपिटल टू थर्ड होना चाहिए एंड ओनर्स कैपिटल वन थर्ड होना चाहिए। क्यों? क्योंकि इसका लॉजिक अपन ने आपने पढ़ा है कॉस्ट ऑफ कैपिटल में, जितना इंटरेस्ट कंपोनेंट बढ़ेगा टैक्स सेविंग होता है एंड टैक्स सेविंग से ईपीएस बढ़ता है। So this is the ideal ratio two is to one. So debt component two होना चाहिए, इसको बोलते हैं डेट। डेट मतलब borrowed capital and this is equity, correct ना। तो ये रेशियो टू इज टू वन होना चाहिए and this is nothing but capital employed. तो आगे जाके वर्ड आएगा कैपिटल एम्प्लॉयड, तो इसका मतलब इन दोनों का total. So owners capital plus borrowed capital is equal to capital employed, is equal to capital employed, ठीक है। अच्छा, and external internal equity ratio, अभी ये भी फॉर्मूला है टोटल लायबिलिटी अपॉन, बट ये कुछ काम का नहीं है, ठीक है। अच्छा, अभी ये रेशो आइडियल रेशो क्या होना चाहिए, टू इज टू वन होना चाहिए। एंड दूसरे फॉर्मूले से क्या, तो फिर zero point sixty one is to one होना चाहिए। टोटल में क्या होता है, long term plus current liability. ऊपर खाली लॉन्ग टर्म लोन है, यहाँ पे long term plus current liability equal to total liability upon same ही इक्विटी शेयर होल्डर फंड सेम ही रहता है। देखो अभी debt means long term loan, that is debenture, long term loan from financial institution, and equity means shareholder funds, preference capital, equity capital, capital reserve, less loss and fictitious assets like preliminary expense, जो अपन एसेट साइड पे लिखते हैं। तो डेट कैपिटल में क्या आएगा, debenture, long term loan, correct ना, bonds, एंड इक्विटी में क्या आएगा? Equity plus preference plus reserve and surplus minus loss minus fictitious assets minus preliminary expenses. Loss, uh, fictitious asset and preliminary expenses, ये अपन एसेट साइड पे दिखाते हैं, करेक्ट ना। तो ये माइनस करने पड़ते हैं ओनर के क्लेम में से, तो ये मिलेगा आपको डेट, ये मिलेगा आपको इक्विटी। तो एग्जाम में ये एक मार्क के लिए पूछ सकते हैं, मतलब पूरा रेशो भी पूछ सकते हैं, या इसलिए आपको ये कंपोनेंट लर्न करना काफ़ी ज़रूरी है। तो रेशोज कैलकुलेट करना सेकेंडरी पार्ट है, पहले एक रेशो में क्या आता है वो समझना बहुत ज़रूरी है। तो ये रेशो आइडियली क्या होना चाहिए, टू इज टू वन। जिस कंपनी का रेशो टू इज टू वन होगा इसका मतलब है उनका कैपिटल स्ट्रक्चर ऑप्टिमाइज्ड है एंड वहाँ पे रिटर्न्स बेटर जनरेट होंगे as compare to any other structure. ठीक है, तो ये आप लिख लो एक बार फटाफट, लिख के रखना, वहाँ पे दिया है बट एक बार मैंने आप लिखो, क्या है लिखने से वो याद हो जाता है। ठीक है, सो लिखो एक बार प्लीज, फटाफट लिखो। ठीक है, चलो next, now capital gearing ratio. पहले मैं रेशो पढ़ता हूँ फिर लॉजिक बताता हूँ। फिक्स्ड इनकम बेयरिंग फंड्स मतलब क्या है? फिक्स्ड इनकम बेयरिंग फंड्स मतलब क्या है? अपना जो कैपिटल बोरोड है उसमें ऐसे कौन से सोर्सेस है, अपना जो कैपिटल एम्प्लॉयड है टोटल। अच्छा, कैपिटल एम्प्लॉयड में क्या आता है ये, इसमें कौन से सोर्स है जहां पे अपना हर साल फिक्स्ड खर्चा है, इनमें कौन से सोर्स है जहां पे अपना हर साल फिक्स खर्चा है टुवर्ड्स इंटरेस्ट एंड डिविडेंड, उसको बोलते हैं fixed income bearing securities, correct ना। तो फिक्स्ड इनकम बेयरिंग सिक्योरिटीज में क्या आएगा? प्रेफरेंस डिविडेंड एंड डिबेंचर, क्योंकि प्रेफरेंस डिविडेंड में डिविडेंड हर साल देना पड़ता है, डिबेंचर पे इंटरेस्ट हर साल देना पड़ेगा, तो उसको अपन कंपेयर करते हैं with equity share holder fund, correct ना। तो जितना ये गेयरिंग बढ़ेगा उतना कंपनी का फिक्स कमिटमेंट बढ़ेगा, मतलब उतना कंपनी का फाइनेंशियल लायबिलिटी बढ़ता है, क्योंकि फिक्स इनकम का मतलब क्या है, उनको इंटरेस्ट डिविडेंड देना ही पड़ेगा, प्रॉफिट हो या लॉस हो, करेक्ट ना। तो इससे कंपनी का फाइनेंशियल बर्डन बढ़ता है, इससे इनडायरेक्टली उसका लिक्विडिटी अफेक्ट होता है। तो ये ज़्यादा रहेगा तो it's more risky from financial point of view. देखो डांस क्यों कर रहा है? हाँ चलो देखो, फिक्स इनकम में क्या आता है? फिक्स इनकम बेरिंग फंड में debenture, long term loan and preference capital, जहां पे फिक्स इंटरेस्ट जा रहा है, जहां पे फिक्स डिविडेंड जा रहा है, इक्विटी मत लो ये, एंड इक्विटी शेयर होल्डर फंड नीचे डिवाइड बाय करो तो उससे अपन रेशियो निकाले कि अपना जो टोटल ओनर्स कैपिटल है उसमें से कितना अपन फिक्स कॉस्ट बेयर कर रहे हैं। Equity share capital, reserves and surplus plus loss, P and L का लॉस एंड फिक्टिशियस एसेट। तो लॉजिकली बताओ, अगर ये ज़्यादा रहेगा इसका मतलब क्या है? कंपनी का फिक्स कमिटमेंट ज़्यादा है, it's not a good sign for company from liquidity point of view, from financial management point of view. High high gearing ratio is not good for new company और company for which future earnings are uncertain. So ये रेशियो ज़्यादा रहेगा तो बेटर नहीं है, ठीक है। चलो तो हाँ, तो समझ में आएगा फिक्स इनकम का मतलब क्या है, डिबेंचर जहाँ पे फिक्स्ड कॉस्ट है। Now next, fix asset ratio, fix asset upon long term funds. अभी देखो फिक्स एसेट क्या आपको पता है, लॉन्ग टर्म फंड क्या आपको पता है। अभी रेशो का यूज कैसे होता है मैं आपको बताता हूँ, ध्यान से सुनना। How to use this ratio. Let's say, ठीक है, let's say fix asset twenty lakh है,
हॅलो.
लॉन्ग टर्म लोन पचास लाख है।
हा बोल ना.
अब इसका मतलब क्या था, देखो कैलकुलेशन में मत जाओ,
हा.
यानी उल्टा लिखता हूं मैं।
माझा नंबर दे ना. हा देऊन टाक नंबर.
हाँ देखो अभी पहला जो सिचुएशन है उसमें जो लॉन्ग टर्म फंड्स है पचास लाख में से बीस लाख यूज हुए हैं फॉर बाइंग फिक्स एसेट, मतलब बाकी का तीस लाख दूसरी जगह पे यूज हुआ है। मतलब अपने को ये पता चलता है कि जो अपना फिक्स एसेट है, करेक्ट ना, उसमें ओनर्स का कैपिटल कितना है। अच्छा एक काम कर, एक मिनट रुको, मैं आपको अलग एंगल से बताता हूँ। लेट्स से फिक्स एसेट का जो कॉस्ट है वो है थर्टी लाख। हाँ ना, फिक्स एसेट का कॉस्ट थर्टी लाख है, लेकिन फिर वो आपको कंफ्यूजन होगा। लेट इट बी, अपन पहले के हिसाब से ही करते हैं। फिक्स एसेट 20 लाख के है, तो यहाँ पे इसका मतलब देखो क्या है कि लॉन्ग टर्म फंड में से कितना पैसा आपने फिक्स एसेट में यूज किया ये पता चलता है, क्योंकि long term funds are raise for buying fix asset. तो कंपनी को एक एनालिसिस पता चलता है कि 50 लाख में से 20 लाख अपन ने फिक्स एसेट में यूज किए, तो बाकी के 30 लाख कहाँ पे गए, कहाँ पे इन्वेस्ट हुआ, आप क्रॉस चेक कर सकते हैं। एंड दूसरे केस में उल्टा है, लॉन्ग टर्म फंड 20 लाख है, उसमें से एसेट्स 50 लाख के हैं, करेक्ट ना। इसका मतलब है इसका 30 लाख का फाइनेंसिंग ये ओन का है, ये क्या है, ओन फाइनेंसिंग है, क्योंकि एसेट 50 लाख के है और उसमें से 20 लाख का ही पैसा बाहर से लिया, मतलब 30 लाख रुपया खुद का है। तो दोनों में बैलेंस 30 लाख है, बट मीनिंग अलग है। पहले केस में मीनिंग ये है कि 50 लाख में से अपन ने खाली 20 लाख फिक्स एसेट के यूज किया है, तो बाकी का 30 कहाँ पे गया ये अपन चेक कर सकते हैं। एंड दूसरे केस में लॉन्ग टर्म फंड 20 लाख थे, एसेट 50 के कैसे खरीदेंगे, मतलब 20 में से 50 को तो नहीं खरीद सकते, मतलब बाकी के 30 लाख अपन इक्विटी से लिए हैं। बाकी के 30 लाख कहाँ से लिए, इक्विटी से। मतलब ये अपने को पता चलता है कि एसेट में अपना नेटवर्थ कितना है, करेक्ट ना। तो this is not a good sign, this is a good sign, क्योंकि पहले केस में पूरा 20 लाख का एसेट दिखने के लिए वो एसेट है, बट उसके पीछे पूरा बैंक फाइनेंस है। दिखने के लिए एसेट है बट उसके पीछे पूरा क्या है, बैंक फाइनेंस है, जिसका आपका कोई यूज है नहीं। और यहाँ पे है 50 लाख, उसमें से 20 लाख ही फाइनेंस है, 30 लाख अपना है, इसको हम बोलते हैं नेटवर्थ। सिंपल लैंग्वेज है, this is your actual net worth, correct ना। तो जब अगर आपने फ्लैट बिट लिया है ना, तो आपका नेटवर्थ कितना है, वो इंटरेस्ट हटा के जो रहेगा वो आपका नेटवर्थ रहेगा, ठीक है। तो दोनों एंगल से मैंने आपको बता दिया। तो बताओ ये रेशियो हायर चाहिए लोअर चाहिए? अभी ये आंसर आएगा 2.5 और ये कितना आएगा 20 डिवाइड बाय 50, 0.4। बताओ हायर रेशियो मतलब क्या? हायर रेशियो का मतलब है कि फिक्स एसेट ज़्यादा है और लोन कम है, मतलब बाकी का पैसा आपने दूसरे, अ, जगह से यूज किया है, ये उसका मतलब है। हाँ वो सही है गलत है वो अपन थोड़ा रुको, अपन उसको फिक्स एसेट को सेल्स से कंपेयर करेंगे तो पता चलेगा सही है या गलत है। अभी उसका मतलब यही है कि आपने आपके फंड्स को कैसे यूज किया है।
तो पहले केस में 30 लाख कहाँ पे गए आप चेक करो, दूसरे केस में 30 लाख कहाँ से लाए ये आप चेक करो, क्योंकि एसेट का कॉस्ट ज़्यादा है। So this is good position कि खुद के 30 लाख रुपए आपके हैं, तो this is the good sign. तो हायर रेशियो रहेगा, इसका मतलब है मैक्सिमम पैसा आपका है, लोन कैपिटल वो कम है। This is the use of this ratio. अच्छा, फिक्स एसेट्स के आपको पता है, लॉन्ग टर्म फंड्स में क्या क्या आता है, डिबेंचर लोन, जो भी लॉन्ग टर्म लोन है दोनों आते हैं। चलो पढ़ते हैं अपन। Fix asset refer to net asset, original cost less depreciation to the date, मतलब यहाँ पे डब्ल्यू डी लेना है। And trade investment including shares in subsidiary, मतलब आपके जो इन्वेस्टमेंट्स है वो भी आते हैं फिक्स एसेट में। एंड लॉन्ग टर्म फंड में क्या आता है, share capital, reserve, long term loan. Okay, अभी यहाँ पे एक फर्क है, यहाँ पे उन्होंने लॉन्ग टर्म फंड्स में शेयर कैपिटल भी इंक्लूड कर दिया है, रिजर्व भी इंक्लूड किया है, लॉन्ग टर्म लोन भी इंक्लूड किया है। तो मैंने जो यहाँ पे लिखा था ये मैंने खाली डेट कैपिटल एज्यूम किया था, करेक्ट ना। तो मैंने आपको जो एक्सप्लेन किया वो with reference to debt capital था, इन्होंने टोटल कैपिटल लिया है, मतलब इससे ये पता चलता है कि टोटल कैपिटल में से अपना कितना पैसा फिक्स एसेट में है। बस खाली एनालिसिस चेंज होगा। मैंने आपको कहा था देखो दो वेरिएबल कौन से कंपेयर करना है ये मैनेजमेंट का लुकआउट है, there is no law which says कि रेशियो ऐसा ही होना चाहिए, करेक्ट ना। तो आपने जो डिस्कस किया था वो फिक्स एसेट अपॉन डेट था कि फिक्स एसेट में से कितना पैसा डेट कैपिटल से है, उन्होंने टोटल लॉन्ग टर्म फंड्स में सब कुछ जोड़ दिया, करेक्ट ना। मतलब आप अपने पास जो लॉन्ग टर्म लोन है इंक्लूडिंग इक्विटी रिजर्व, उसमें से कितना पैसा फिक्स एसेट में है, मतलब अभी देखो एनालिसिस थोड़ा चेंज होगा, देखो अभी क्या होगा। अभी उन्होंने उसके कंपोनेंट बदल दिए ना, तो देखो ये है equity, reserve, long term loan, let say ये 60 है, 20 है, 15 है, 95 हो गया। अभी इसमें से कितना पैसा फिक्स एसेट में इन्वेस्ट हुआ है, मतलब बाकी का पैसा फिर कहाँ पे है, आप उसको पता कर सकते हैं। मतलब टोटल फंड में से कितना पैसा फिक्स एसेट में है, तो 95 से 65 फिक्स एसेट में आपका ब्लॉक हुआ है, ये आपको पता चलता है। Again this is for fund utilization, कि अपन ने जो पैसा लिया, जिस काम के लिए पैसा लिया है उस काम के लिए यूज हो रहा है कि नहीं हो रहा है। तो ये रेशो उन्होंने फुल लिया है, अपन ने जो किया था वो खाली डेट के हिसाब से देखा था, क्योंकि नॉर्मली लॉन्ग टर्म फंड्स में डेट कैपिटल ही आता है, करेक्ट ना। कैपिटल एम्प्लॉयड में इक्विटी आता है, तो वहाँ पे वर्डिंग यूज किया लॉन्ग टर्म फंड्स, इसलिए मैंने डेट यूज किया था। बट एनीवे अपने को इंस्टीट्यूट ने जो बोला है, माई बाप जो बोलता है अपन फॉलो करेंगे। सो माई बाप ने बोला कि नहीं, हम लॉन्ग टर्म फंड में सब कुछ लेंगे, क्योंकि इक्विटी वो सब लॉन्ग टर्म है, कुछ गलत नहीं है, बस अगेन वो उसमें क्या क्या ऐड करना है ये मैनेजमेंट का लुकआउट है। तो ये अभी अलग एनालिसिस होगा कि टोटल फंड में से कितना फिक्स एसेट में है, that is the only difference. The ratio indicate proportion of long term funds deployed in fix asset. तो टोटल लॉन्ग टर्म फंड 95, उसमें से कितना फिक्स एसेट में ब्लॉक हुआ है 65, बाकी का उसमें ब्लॉक नहीं हुआ, ये अपने को पता चलता है। Higher the ratio indicate safer the funds are available in case of liquidation. तो ये रेशियो हायर रहेगा तो ये बेटर है। It also indicate the proportion of long term funds invested in working capital. ये क्या, current asset minus current liability होगा ना, तो डिफरेंस बचा हुआ पैसा कहाँ पे अटका अपना, करंट एसेट में अटका है, मतलब वर्किंग कैपिटल में कितना पैसा ब्लॉक है ये भी अपने को पता चल जाता है। चलो नेक्स्ट, नेक्स्ट है प्रोप्राइटरी रेशियो। प्रोप्राइटर मतलब ओनर के ये रेशियो है। Proprietary fund upon total assets, मतलब अभी देखो टोटल एसेट्स में दोनों आता है। देखो लॉजिक क्या, अभी ये रेशियो क्या बताता है, देखो ये अपना बैलेंस शीट, ठीक है। These are the components, equity capital, reserve surplus, long term loan, current liability. Okay, formula क्या है, total assets upon proprietary total assets ये, and these are the proprietor fund. Proprietor मतलब ओनर्स फंड, तो इसमें से टोटल एसेट्स में से कितना पैसा ओनर का है और कितना पैसा अपन ने बाहर से लिया है ये दिखाता है, समझे आपको। टोटल एसेट्स लेट से 100 है और ये दोनों मिला के 60 है और ये दोनों मिला के 40 है, मतलब टोटल जो अपने एसेट्स है 100, उसमें से 60 रुपीज़ खुद का है, मतलब बाकी का पैसा अपन ने बाहर से लिया है, ये उसका इंडिकेशन है, करेक्ट ना, बस उतना ही है। तो proper it express the relationship between net worth, net worth का मतलब होता है owners capital to total assets.
It express the extent to which shareholder funds have been invested in the asset. Shareholder के फंड्स कितने एसेट में इन्वेस्ट हुए पता चलता है। अच्छा, प्रोप्राइटरी फंड में क्या क्या आता है? Equity capital, preference capital, reserve minus fictitious assets. Total asset मतलब fix asset plus current assets minus fictitious, क्योंकि वहां पे वो माइनस हो रहा है। अच्छा, जितना रेशियो बेटर रहेगा उसका मतलब है ओनर का मैक्सिमम पैसा एसेट में ब्लॉक हुआ है, इट्स अ गुड साइन, है ना। बाहर का पैसा कम लो, खुद का पैसा ज़्यादा लो, ठीक है। So this is the indication of which ratio, proprietary ratio. एकदम सिंपल रेशियो है, आई डोंट थिंक उसमें भी आपको कुछ डाउट रहेगा। चलो आगे बढ़ते हैं। नाउ इंटरेस्ट कवरेज रेशियो या डेट कवरेज रेशियो, ये ratio it's only for debenture holder and bonds. Interest किस पे देती है? लोन पे, डिबेंचर एंड बॉन्ड्स। तो जो सिक्योरिटीज पे अपन फिक्स इंटरेस्ट देते हैं उनको कितना कुशन अवेलेबल है in the form of EBIT, तो ये है इंटरेस्ट कवरेज रेशियो उसको बोलते हैं। मतलब क्या, देखो मैं आपको बताता हूँ, ये ऐसे नहीं समझेगा, बहुत सिंपल है। मैं आपको दो एग्जाम्पल लेता हूँ, ये है ए लिमिटेड और ये है बी लिमिटेड, ठीक है। अभी आप बताओ, आप दोनों कंपनी में इन्वेस्टेड हो, आपने, आपने डिबेंचर्स लिए, so you are debenture holder, है ना। आपका इंटरेस्ट ये है, है ना, अज्यूम करो ये आपका इंटरेस्ट है पाँच लाख आठ लाख। अब ये बताओ आपके लिए कौन सा कंपनी ज़्यादा सेफ्टी लगता है, which company is more safe for you as a debenture holder, पहला या दूसरा? अमाउंट दोनों का सेम है। जब पाँच लाख है तो ये बेटर है, क्यों? क्योंकि इंटरेस्ट को कवर करने के लिए चार गुना पैसा है। So this is four times and this is two point five times. So interest coverage ratio, तो क्या फॉर्मूला है? EBIT अपॉन इंटरेस्ट, करेक्ट ना। तो higher the ratio better is the cushion, तो जितना रेशियो ज़्यादा है उतना क्वेश्चन बेटर है। तो twenty by five four and twenty by eight two point five. तो जितने रेशियो हायर रहेगा उसका मतलब है वो जो डिबेंचर होल्डर है वो सेफ है, क्योंकि प्रॉफिट कम भी हो गया तो, तो यहाँ पे क्वेश्चन चार गुना है, यहाँ पे ढाई गुना क्वेश्चन है, दोनों बेटर ही है, बट दोनों में बेस्ट आप ए लिमिटेड में ज़्यादा सेफ हो as compare to your investment in B limited. So this is from investor point of view. जिन लोगों ने कंपनी के डिबेंचर्स खरीदे हैं, बॉन्ड्स खरीदे हैं, उनके हिसाब से रेशियो बनाया गया है। समझा आपको? चलो पढ़ते हैं अपन। And what is the ideal ratio? Seven is to one.
ठीक है, तो ये फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन मानती है seven to one. This ratio measures the debt serving capacity of the firm, simple है। ये रेशियो टाइम्स में आता है, सी जहाँ पे हंड्रेड नहीं रहेगा ना उसको टाइम्स बोलना है, एंड जहाँ पे हंड्रेड रहेगा उसको परसेंट में बोलना है। अच्छा, very high ratio indicate that firm is conservative using debt and using very low use of debt. High ratio मतलब डेट कंपोनेंट कम है एंड ओनर्स का कंपोनेंट ज़्यादा है। चलो नेक्स्ट, अभी सेम रेशियो डिविडेंड कवर, ऊपर का किसके लिए था? बोरोड कैपिटल, ये डिविडेंड के लिए। अच्छा, डिविडेंड के लिए कौन सा पैसा बचता है? Profit after tax upon dividend. तो higher the ratio better is the chance of getting dividend. Same ऊपर इंटरेस्ट कवरेज रेशियो था, ये डिविडेंड का है। सो जितना हायर रहेगा, जैसे ये बीस है और ये पाँच है, तो जितना higher is the ratio better is the situation. ठीक है, तो ये था डिविडेंड, डिविडेंड कवरेज रेशियो। तो अपन ने यहाँ पे मेन मेन रेशियो जो है लॉन्ग टर्म सॉल्वेंसी कंप्लीट किए, शॉर्ट टर्म सॉल्वेंसी कंप्लीट किए, तो ये पहला part is done. Financial ratio का डिस्कशन हो गया। अभी अपन डिस्कस करेंगे एक्टिविटी रेशियो। अच्छा, उसके बाद प्रॉफिटेबिलिटी। चलो प्रॉफिटेबिलिटी पहले जीपी एंड एनपी बहुत सिंपल है, बताने की जरूरत नहीं है। GP upon sales, NP upon sales, ये तो आपको पता ही रहेगा। प्रॉफिट हमेशा हायर होना चाहिए ना, प्रॉफिट है ना, हायर द रेशियो बेटर है ना, एंड जितना रेशियो नीचे आएगा उतना खराब। अभी फर्क क्या है ग्रॉस प्रॉफिट और नेट प्रॉफिट में? ग्रॉस प्रॉफिट आपको ट्रेडिंग अकाउंट में मिलता है which is after recording only manufacturing expenses, correct ना, एंड नेट प्रॉफिट में आपके सेलिंग ओवरहेड्स, एडमिन ओवरहेड्स यहाँ पे आते हैं, करेक्ट ना। तो अगर आपको कॉस्ट शीट की लैंग्वेज में आपको मैं बताता हूँ, अपन ने कॉस्ट शीट किया ना, up to factory cost everything is debited to trading account because it is related to manufacturing. तो अगर आपका मैन्युफैक्चरिंग बिजनेस है, करेक्ट ना, तो ट्रेडिंग अकाउंट डेबिट होगा up to factory overheads, prime cost plus factory overheads is equal to factory cost. तो वो सब उसके बाद जो आता है वो ग्रॉस प्रॉफिट होता है। एंड ग्रॉस प्रॉफिट के अगेंस्ट अपन चार्ज करेंगे administrative expenses and last selling and distribution overheads, आपको मिलेगा नेट प्रॉफिट। ठीक है, अभी कुछ प्रैक्टिकल बात है, जिनका मैन्युफैक्चरिंग बिजनेस है उनके लिए ही ट्रेडिंग अकाउंट बनता है, otherwise as such trading account बनाने की जरूरत नहीं, आप डायरेक्टली भी पी एंड एल बना सकते हैं, क्योंकि trading account is meant only for them actually, जो मैन्युफैक्चरिंग है या जो खरीद के बेच रहे उनके लिए है। फॉर एग्जाम्पल मैं तो सर्विस प्रोवाइडर हूँ, करेक्ट ना, तो रिकॉर्ड करते हैं, रिकॉर्ड करते हैं, लेकिन उस तरह से रिकॉर्ड एक्चुअली नहीं होना चाहिए प्रैक्टिकली। ठीक है, तो ये उसका यूज है, बाकी तो आपको पता ही है। तो जीपी रेशो में अपन अप टू फैक्ट्री ओवरहेड सभी खर्चे चार्ज करते हैं आगे के एनपी में।
नेक्स्ट है रिटर्न ऑन इन्वेस्टमेंट। अभी ये रेशो शायद आपने नहीं पढ़े हैं, ये रेशो तो अपन ने फ्रिक्वेंटली यूज किया, तो ये थोड़े रेशोज, अभी ये रेशो अपन शेयर होल्डर पॉइंट ऑफ व्यू देख रहे हैं। देखो फॉर्मूला क्या है, ईबीआईटी अपॉन कैपिटल एम्प्लॉयड, मतलब ये दोनों के लिए, इसमें ओनर का भी कैपिटल है और बोरोड कैपिटल भी है, करेक्ट ना। मतलब अपन ने जो बाहर से पैसा बोरो किया है उसके बदले अपन कितना रिटर्न जनरेट कर पा रहे हैं। सी अभी एक समझो, ये सब प्रॉफिटेबिलिटी रेशो है, higher the ratio better is the position, there is no ideal ratio कितना होना चाहिए। प्रॉफिट को कोई स्टैंडर्ड रहता है क्या? नहीं, कोई भी बिजनेसमैन क्या चाहेगा, प्रॉफिट मैक्सिमम हो, तो वही दिया है। इससे आपको पता चलता है कि, अ, कंपनी ने आपका पैसा कैसे यूज किया, बट ये कंबाइंड रेशो है। आगे जाके दो रेशो में देखेंगे जहां पे अपन रिटर्न्स को, अ, एक बार खाली शेयर होल्डर फंड से कंपेयर करेंगे और एक बार डेट कैपिटल से कंपेयर करेंगे। ये तो ओवरऑल है, बट ओवरऑल इंपॉर्टेंट नहीं है, मेरे को कितना रिटर्न मिल रहा है वो इंपॉर्टेंट है। दूसरा है रिटर्न ऑन एसेट्स, मतलब आपने जो एसेट्स इन्वेस्ट किए हैं उसके बदले अपन ने कितना प्रॉफिट जनरेट किया है, इससे एसेट का यूटिलाइजेशन पता चलता है। And again higher the ratio better. ये सभी रेशो प्रॉफिटेबल रेशो, जहां पे प्रॉफिट आएगा, there is no ideal ratio, there is no ideal ratio, जितना इंप्रूव होगा उतना अच्छा ही है कंपनी के लिए। तो यहाँ पे समझ में आता है कि एसेट्स का कंपैरिजन पैट से होता है और वो जितना इंप्रूव रहेगा, जितना इंप्रूव होगा उतना बेटर है। हाँ अभी देखो रिटर्न ऑन नेटवर्थ, अभी ये स्पेसिफिक रेशो आ गया, करेक्ट ना। नेटवर्थ का मतलब क्या है, ओनर्स कैपिटल, है ना। So profit after tax upon net worth into hundred, तो आप लिखो net worth is equal to, लिखो formula, net worth total asset minus total liability. Net worth मतलब मेरे सभी एसेट्स फिक्स प्लस करंट, उसमें से सभी लायबिलिटीज पे करने के बाद मेरे पास खुद का कितना पैसा बचता है, मेरी आज की वैल्यू क्या है, उसको बोलते हैं नेट वर्थ, ठीक है। सो टोटल लायबिलिटी में दोनों आता है, long term and current liabilities, है ना। इसको इनडायरेक्टली आप बोल सकते हैं शेयर होल्डर फंड्स। अब देखो ना, लायबिलिटी में तीन रहते हैं component, share holder funds, long term liability and current liability. So long term and current हटाने के बाद जो बचता है वो है वो नेटवर्थ। चलो नेक्स्ट, ऑपरेटिंग रेशो।
ऑपरेटिंग रेशियो का मतलब क्या है कि आपका ऑपरेटिंग कॉस्ट कितना है, इससे अपने को कॉस्ट कंट्रोल में बहुत फायदा होता है। Very important ratio. So formula है operating cost upon sales into hundred. तो ऑपरेटिंग कॉस्ट में देखो क्या ऐड होगा, मटेरियल, लेबर, फैक्ट्री के सभी ओवरहेड्स, ऑफिस एंड सेलिंग, मतलब सभी टोटल कॉस्ट, ऑफिस में एडमिन आ गए, सेलिंग ओवरहेड्स, ये सब अपन काउंट करेंगे and divide by sales, divide by sales. तो ऐसे भी आप रेशियो निकाल सकते हैं। इसमें और छोटे छोटे रेशियोज है जो मैंने इस पेज पे दिए हैं। तो उसमें देखो एक दिया है मटेरियल कॉस्ट रेशियो है, लेबर कॉस्ट रेशियो है, बट ये रेशियो इतने कॉमनली यूज नहीं होते, करेक्ट ना। तो इसको आप इंडिविजुअल निकालेंगे तो भी ऑपरेटिंग रेशियो आएगा। ये एक एक कॉस्ट अपॉन सेल्स करो, material cost upon sales, labour upon sales, factory upon sales, office upon sales, admin upon sales, इसको जोड़ेंगे तो भी आएगा, बट तो ये मत पढ़ो, ये यूज होता है। तो इससे अपना ऑपरेटिंग खर्चा कितना अपने को प्रॉपरली समझ में आता है। ठीक है, चलो तो अपन यहाँ पे एक ब्रेक लेते हैं। आ, बाकी के जो रेशियोज है अपन अगले लेक्चर में कवर करेंगे। एक बार इसको आप रिवाइज कर लो, दो बार पढ़ लो, हो सकता है तो बिना देखे एक बार रेशियो लिख के रखो, क्योंकि ये अभी पढ़ना बहुत सिंपल है। एग्जाम में इतने सारे रेशियोज में से आपको एक मार्क का क्वेश्चन आने वाला है। सो, खाली रेशियोज लर्न मत करो, उसके अंदर के कंपोनेंट भी लर्न करना है। तो ये कैसे लर्न करना है मैं आपको बताता हूँ। सब कुछ एक साथ लर्न मत करो, पहले सेकंड कॉलम लर्न करो। सेकंड कॉलम में क्या दिया है, रेशो। एक बार वो याद आ गए ना, तो उसमें जो एक एक एलिमेंट है उसमें क्या क्या इंक्लूड होता है, क्या इंक्लूड नहीं होता है, वो लर्न करो, तो ऑटोमेटिक पूरा रेशो प्रिपेयर हो जाएगा। खाली डिनोमिनेटर न्यूमरेटर लर्न करके मतलब नहीं है, उसके अंदर की जो चीज़ें हैं वो भी समझना काफ़ी ज़रूरी है। तो मैं बोलता हूँ ऐसे प्रैक्टिस करो, पहले रेशोज लर्न करो, एक बार सब याद हो गया, फिर एक एक कंपोनेंट में क्या क्या आता है वो सब लर्न अपने को करना है। ठीक है, चलो, so thank you so much, thank you for watching my lecture. मिलते हैं अगले लेक्चर में।